यूपी विधानसभा की 10 में से 9 सीटों पर 13 नवंबर को उपचुनाव होने हैं और फिर 23 नवंबर को इनके परिणाम घोषित किए जाएंगे। इस बार के उपचुनाव में जहां मुख्य मुकाबला भाजपा और सपा के बीच का है, तो वहीं इस मुकाबले में सेंधमारी करने के इरादे से बसपा, आजाद समाज पार्टी, काशीराम, एआईएमआईएम और अन्य राजनीतिक दलों के साथ कांग्रेस भी इस उपचुनाव में उतरने का ख्वाब देख रही थी। मगर सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने कांग्रेस के पर कुतरते हुए सभी सीटों पर सपा के प्रत्याशियों को उतारने का न सिर्फ मन बनाया बल्कि इसका ऐलान भी कर दिया। एक और जहां Akhilesh Yadav इस फैसले को कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने भीगी बिल्ली की तरीके से इस फैसले को स्वीकार कर लिया है, वहीं कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व ने यह भी बता दिया है कि कांग्रेस के किसी भी फैसले में क्षेत्रीय नेतृत्व की न तो कोई औकात है और न ही कोई उसका वजूद है। कांग्रेस का केंद्रीय नेतृत्व ही सब कुछ है। आखिर क्या है पूरा मामला, क्यों कांग्रेस सपा प्रमुख Akhilesh Yadav के सामने नतमस्तक हो गई और कैसे Akhilesh Yadav से हाथ मिलाकर Rahul Gandhi ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Ajay Rai समेत अपने अन्य क्षेत्रीय नेताओं की चुनाव लड़ने की मंशा पर पानी फेर दिया है, ये मैं आज आपको बताऊंगा हमारी इस specialstory में। नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ akhilesh pandey। दरअसल हुआ कुछ यूं कि बीते दिवस यूपी की सियासत में काफी उथल-पुथल मची हुई थी। एक ओर जहां मंगलवार को cm yogi adityanath ने मथुरा में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत से तकरीबन ढाई घंटे की मुलाकात कर लंबी बातचीत की और यूपी विधानसभा की 10 में से 9 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर भी चर्चा की, तो सूबे की सियासत में इसकी गर्माहट महसूस की गई। और इसी बढ़े हुए सियासी तापमान के बीच जब यूपी विधानसभा के उपचुनाव में नामांकन की अंतिम तारीख नजदीक आते दिखाई दे रही है, तो वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Ajay Rai को आनन फानन में बुधवार की सुबह दिल्ली बुलाया गया, जहां Ajay Rai ने कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi और प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे से मुलाकात करने की योजना बनाई थी। फिर यहीं से Ajay Rai को पार्टी की दुहाई देते हुए Rahul Gandhi ने उन्हें सपा और कांग्रेस के गठबंधन को बचाने के लिए अंततः कुर्बानी देने को मजबूर भी किया और फिर Ajay Rai को Rahul Gandhi के सामने झुकना पड़ा और यूपी कांग्रेस के विधानसभा के उपचुनाव को लड़ने के अरमान पर पानी फेर दिया गया और Akhilesh Yadav की जिद के आगे Rahul Gandhi को भी नतमस्तक होना पड़ा। इसके बाद सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने कांग्रेस सांसद व अपने हमजोली Rahul Gandhi को फोन किया और Ajay Rai को समझाने और मनाने की बात पर विस्तार से जानकारी ली और फिर अपना ऐलान कर दिया।
Akhilesh Yadav और राहुल गांधी के बीच बुधवार रात को फोन पर बात हुई। फोन के जरिए बातचीत होने के बाद राहुल गांधी ने इस उपचुनाव में न लड़ने का एक ऐलान भी किया और akhilesh yadav को साफ कर दिया कि हम इस उपचुनाव में नहीं लड़ेंगे और सपा को पूरा सहयोग देने का भी वादा किया और इसके लिए सपा प्रमुख akhilesh yadav ने rahul gandhi का शुक्रिया भी अदा किया। इसके बाद सपा प्रमुख akhilesh yadav ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट कर सभी 9 सीटों पर सपा के चुनाव लड़ने का ऐलान किया और सपा प्रमुख akhilesh yadav ने एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा, बात सीट की नहीं जीत की है। इस रणनीति के तहत इंडिया गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी सभी 9 सीटों पर samajwadi party के चुनाव चिन्ह साइकिल के निशान पर चुनाव लड़ेंगे। Congress और samajwadi party एक बड़ी जीत के लिए एकजुट होकर कंधे से कंधा मिलाकर साथ खड़ी है। इंडिया गठबंधन इस उपचुनाव में जीत का एक नया अध्याय लिखने जा रहा है। Congress पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से लेकर बूथ स्तर तक के कार्यकर्ताओं के साथ आने से samajwadi party की शक्ति कई गुना बढ़ गई है। इस अभूतपूर्व सहयोग और समर्थन से सभी 9 विधानसभा सीटों पर इंडिया गठबंधन का एक-एक कार्यकर्ता जीत का संकल्प लेकर नई ऊर्जा से भर गया है। ये देश का संविधान, सौहार्द और पीडीए का मान सम्मान बचाने का चुनाव है। इसके साथ ही सपा प्रमुख akhilesh yadav ने इंडिया गठबंधन के पक्ष में बिना बटे सपा को वोट देने की अपने समर्थकों से अपील की। बुधवार 23 अक्टूबर 2024 की रात ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर एक्स पर यह ट्वीट करने के बाद akhilesh yadav ने आज सुबह एक्स पर rahul gandhi के साथ अपनी एक तस्वीर भी साझा की और उसमें लिखा कि हमने ये ठाना है, संविधान, आरक्षण, सौहार्द बचाना है, बापू बाबा साहेब लोहिया के सपनों का देश बनाना है। लेकिन इस बीच एक ट्विस्ट भी सामने आया। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जब पत्रकारों ने Congress प्रदेश अध्यक्ष ajay rai से akhilesh yadav की ओर से की गई इस घोषणा के बारे में बातचीत की तो ajay rai ने जो बात कही वो न सिर्फ चौंकाने वाली थी बल्कि इस बात की भी पुष्टि कर रही थी कि Congress के शीर्ष नेतृत्व को वास्तव में अपने क्षेत्रीय नेताओं की न तो कोई फिक्र है और न ही उनकी नजर में इन क्षेत्रीय नेताओं की कोई औकात है। दरअसल ajay rai ने मीडिया से कहा, ये बात मेरी जानकारी में नहीं है, हम लोगों की दिल्ली में मीटिंग होनी थी, लेकिन बुधवार को प्रियंका गांधी के नॉमिनेशन के चलते सभी सीनियर लीडर वायनाड में थे, देर रात लौटे हैं, गुरुवार को बैठक करेंगे, जिसके बाद Congress अपनी स्थिति स्पष्ट करेगी। यानी अब अगर ajay rai की इस बात पर विश्वास करें तो इससे इस बात की पुष्टि होती है कि वास्तव में Congress आज भी सिर्फ और सिर्फ गांधी परिवार के ही इशारे पर चलने वाली पार्टी है और इस परिवार के लोगों के अलावा न तो कोई नेता है और न ही यहां किसी को इस परिवार की चिंता है, यानी इस परिवार को छोड़कर सभी अन्य नेताओं की यहां पर कोई भी औकात नहीं है। वहीं akhilesh yadav के बुधवार की देर रात सभी सीटों पर उपचुनाव लड़ने के ऐलान की घोषणा के बाद गुरुवार सुबह भाजपा ने उन पर तंज कसा और भाजपा प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने इंडी गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा, इंडी गठबंधन खंड खंड हो गया, यूपी में हाथ का पंजा एक बार फिर खाली रह गया, Congress हाथ मलती रह गई, सपा ने Congress को धोबी पछाड़ दांव दिया है, भाजपा का Congress मुक्त नारा सपा साकार कर रही है, Congress अपनी दुर्दशा के लिए खुद जिम्मेदार है। अखिलेश ने मध्य प्रदेश और हरियाणा विधानसभा चुनाव का बदला ले लिया है। वहीं भाजपा के इसी तंज के थोड़ी देर बाद ही Akhilesh Yadav ने एक्स पर Rahul Gandhi का हाथ पकड़े हुए अपना वो फोटो शेयर किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि हमने ठाना है संविधान, आरक्षण और सौहार्द बचाना है। वहीं गौरतलब है कि Congress ने उपचुनाव के लिए सभी खाली सीटों पर अपने चुनाव प्रभारियों का ऐलान किया था। इसके बाद सभी सीटों पर चुनावी कार्यक्रम भी आयोजित किए गए थे और साथ ही प्रदेश Congress नेतृत्व ने उपचुनाव वाली सभी सीटों पर संविधान सम्मान सभा का भी आयोजन किया था। और सपा से Congress ने पांच सीटों पर पहले मांग की थी कि हम पांच सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन सपा की ओर से दो सीट देने की सहमति बनी थी। पहली अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट और gaziyabad की सदर विधानसभा सीट। हालांकि इन सीटों पर जो सियासी समीकरण है उसमें Congress की जीत आसान नहीं थी। इसके बाद Congress ने प्रयागराज की फूलपुर और मिर्जापुर की मझवां सीट पर दावेदारी की थी। ये दो वही सीटें हैं जिन पर Ajay Rai भी खुद चुनाव लड़ना चाहते थे और अपने बेटे को भी चुनाव लड़वाना चाहते थे, लेकिन इस पर अंतिम सहमति नहीं बन पाई और इसका कारण है Congress का केंद्रीय नेतृत्व। विभिन्न खबरों के मुताबिक Congress का शीर्ष नेतृत्व या केंद्रीय नेतृत्व उपचुनाव में आना ही नहीं चाहता था, उसे इसमें कोई रुचि भी नहीं थी। दरअसल Congress के शीर्ष नेतृत्व को उपचुनाव को लेकर बहुत इंटरेस्ट नहीं था। Congress का मुख्य फोकस महाराष्ट्र और झारखंड के विधानसभा चुनाव पर था। इसको लेकर Rahul Gandhi और Akhilesh Yadav के बीच काफी लंबी बातचीत भी हुई, जिसके बाद Rahul Gandhi ने उपचुनाव न लड़ने की बात को स्वीकार कर लिया और Akhilesh Yadav को समर्थन देने की बात कही। इसके बाद ही Akhilesh Yadav ने सार्वजनिक रूप से यह ऐलान किया था कि वो नौ सीटों पर अपने ही प्रत्याशी उतारेंगे। वहीं आज samajwadi party और तीन सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। गौरतलब है कि अब तक samajwadi party ने karhal, sisamau, फूलपुर, katehari, मझवां और मीरापुर विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान किया हुआ है और अब बारी है कुंदरकी, खैर और gaziyabad विधानसभा सीटों की, जिस पर वो अपने प्रत्याशी आज उतार सकती है। वहीं उपचुनाव के नामांकन में अब सिर्फ दो दिनों का समय बचा हुआ है। 25 अक्टूबर आखिरी तारीख है नामांकन की। वहीं आज भाजपा ने भी सात सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। गौरतलब है कि मुजफ्फरनगर की मीरापुर विधानसभा सीट भाजपा ने रालोद को सौंपी हुई है। वहीं इसके अलावा Kanpur की sisamau विधानसभा सीट को छोड़कर बाकी सात सीटों पर भाजपा ने अपने प्रत्याशियों को घोषित कर दिया है, यानी प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है, जिनकी विस्तृत जानकारी आपको आज मिलेगी हमारे खास प्रोग्राम थर्ड आई के आज के अंक में। फिलहाल अब एक तरफ Akhilesh Yadav की साइकिल ही इंडी गठबंधन का नेतृत्व यूपी में करने जा रही है, वहीं ajay rai के सपने और उनके बेटे को चुनाव लड़ने के अरमानों पर उन्हीं के मुखिया Rahul Gandhi ने पानी फेर दिया है। अब ऐसे में ajay rai क्या निर्णय लेते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल यूपी विधानसभा की 9 सीटों पर होने वाला उपचुनाव काफी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि इस उपचुनाव में nda और इंडी गठबंधन के अलावा एआईएमआईएम, बसपा और चंद्रशेखर आजाद की आजाद समाज पार्टी कांशीराम भी इस उपचुनाव में कूद पड़ी है। वैसे आपको क्या लगता है कि Akhilesh Yadav के सामने Rahul Gandhi यूपी में वास्तव में छोटे कद के हो गए हैं या फिर ajay rai को ठगने की ये इन दोनों की ही मिली भगत है? और यूपी उपचुनाव में किसका पलड़ा भारी होने वाला है, इस बारे में भी आपका क्या कहना है, हमें अपने कमेंट्स के जरिए अपनी राय जरूर बताइएगा। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी किसी और खबर किसी और मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।